अबस्कार सुबह के दस बजे हैं और अब तक के तमाम अपडेट्स के साथ हाजिर हूँ मैं पृती सिंग आए शिरुवात करते हैं हेडलाइन्स के साथ अपने संसदीक शेत्र वाननसी पोहचे प्रधानमंत्री नरिंद्र मोदी आज 13,000 करोड रुपए से अधिक लागत की कई विकास पर योजनाओं का करेंगे उध्घाटन और शिलान्यास संतगुरु रविदास जन्वस्थली में करेंगे पूजा और दर्शन, मनारस हिंदू विश्विविद्याले में पुरसकार वित्रन समारों में भी होंगे शामिल किसानों के कल्यान के लिए प्रतिबद्ध है सरकार बोले प्रधान मंतरी एहमदाबाद वे गुजरात दुग्द विपड़न परिसंख अमूल के स्वन जेनती समारों को किया संबोधेत कहा सरकार महिलाओं के आर्थिक शक्ती बढ़ाने के लिए बहु आयामी रणनीती पर कर रही है का बेडिकल टूरिज्म का तेजी से उभरता हुआ केंद्र बन रहा है भारत बोले उप्राश्पती ज़दीब धनखर दिल्ली के भारत मंडपम में Association of Physician of India Epicon 2024 के उन्यासिवे वारशिक सम्मेलन को किया संबोधेत कहा एक समान पहुँच और निश्पक्षिता होनी चाहिए स्वास्ति सेवाओं की कसोटे विदेश मंत्री एक डॉक्टर एस जैशंकर का बयान संयुक्त राश्टर सुरक्षा परिशत के पांस थाई सदसे देशों का कम दूरदर्शी नजरिया लंबित सुधार की राह में आगे बढ़ने में बड़ी बाधा राइसीना डायलोग के एक सत्र में विदेश मंत्री का संबोध है और भारत इंग्लिंड पांच मैचों की टेस्स सीरीज का चौथा मुकाबला आज इंग्लिंड ने टॉस जीत करकिया पहले बैटिंग करने का फैसला प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी गुरुवार को उत्तर प्रदेश पहुँचे वारा नसीब पहुँचने पर प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी का जोड़दार स्वागत हुआ प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी के स्वागत के लिए समर्थकों का सैलाब आधी रात को सड़कों पर खड़ा था जैसे ही उनका काफिला आगे बढ़ा उन्होंने हर हर महादेव के नारे के साथ तमाम लोगों ने वहाँ उनका स्वागत किया और फूलों की वर्षा की धानमंत्री ने काशी बे रात के वक्ती शिवपुर फुलवारिया लहर तारा मार का निरिक्षन किया इस पर योजना का हल ही में उद्घाटन किया गया था और यह शेहर के दक्षणी हिस्से के लोगों के लिए काफी मददगार सामित हो रहा है साल 2014 के बाद से प्रधानमंत्री ने सडक, रेल, विमानन, परेटन, शिक्षा, स्वास्थ, पेजल, शेहरी विकास और स्वच्छता जैसे महतपूर्ण क्षेतरों के लिए कई विकास पर्योजनाय शिरू करके वारा नसी और इसके आसपास के खेतरों के काया कल पर ध्यान के इंद्रित किया है और इसे दिशा में एक और कदम आगे बढ़ाते हुए प्रधानमंत्री वारा नसी में आज 13,000 करोड रुपे से जादा के लागत की तमाम विकास पर्योजनायों का अध्गाटन और शिलान नियास करने वाले हैं दुपहर करीब पौने दो बजे यानि एक बच कर 45 मिनट पर इस कारिक्रम की शुरुवात होगी वारा नसी की सड़क कनेक्टिविटी को और बहतर करने के लिए प्रधानमंत्री NH 233 के घरगरा ब्रिज बारानसी खंड के चार लेन सहित कई सड़क पर्योजनाओं का अध्गाटनों और शिलानयास भी करेंगे प्रधान मंत्री बारानसी में कई शेहरी विकास परियोजनाओं का उधगाटन करेंगे जिनमें रमना में एंटी पीसी द्वारा शेहरी कचरे से चार कोल सैयंत्र और सिस वरुन क्षेत्र में जल आपूर्ती नेटवक का उन्नेयन भी शामिल है इस खेत्र में आध्योगिक विकास को गती प्रधान करने के लिए कई और परियोजनाओं भी लाई जाएंगी प्रधान मंत्री बारानसी में परिटन और आध्यात्मिक परिटन से संबंदित कई परियोजनाओं का भी उधगाटन करेंगे इन परियोजनाओं में दस आध्यात्मे की आत्राओं के साथ पंचकोशी परिक्रमा मार्ग और पावन पंथ के पाँच पड़ावों पर सार्जनिक सुविधाओं का पुनरविकास शामिल है साथी वाननसी और युध्या के लिए भारती अंतरदेश्य जलमार प्रादिकरन द्वारा प्रदान किये गए इलेक्ट्रिक क्याटिमरन जहाज का शुभारम भी होगा इलेक्ट्रिक क्याटिमरन हरित उर्जा की उपयोग के साथ गंगा में परिटन के अनुभव को बढ़ाएगा प्रदान मंतरी विभिन शहरों में आई डबलू ए आई के तेरा सामुदाई घाटों की आधारशिला भी रखेंगे वहीं वाननसी के प्रसद वस्त्र क्षेतर को प्रोटसाहन देने के लिए प्रदान मंतरी वाननसी में राष्ट्रिये फैशन प्रोध्योगे की संस्थान यानि एन आई एफ्टी की आधार चिला रखेंगे ये नया संस्थान टेक्स्टाइल के क्षेतर में शिक्षा और प्रशिक्षन के बुन्यादी धाचे को मजबूती प्रदान करेंगा स्वास्थ के बुन्यादी धाचे को बढ़ाते हुए, मजबूत करते हुए प्रधानमंत्री वानारसी में एक मेडिकल कॉलेज की आधारशिला रखेंगे साथी वो बीएचियू में नाशनल सेंटर ओफ एजिंग की आधारशिला रखेंगे वाना नसी के बनारा सिंदू विश्विविद्याले के स्वतंतरता सभागार में पुरसकार वित्रन समारों में वो शामिल होंगे इस दोरान प्रधान मंत्री काशी संसद ज्यान प्रतियोंगिता, काशी संसद फोटोगरफी प्रतियोंगिता और काशी संसद संस्पित प्रतियोंगिता के विजेताओं को पुरसकार भी प्रधान करेंगे प्रधान मंत्री संत्गुरु रविदास जन्स्थली पर पूजा और दर्शन करेंगे उस संत्गुरु रविदास जन्स्थली मंदिर के समीब रविदास पार्क में संत्गुरु रविदास की नवस्थापित प्रतिमा का अनावरन करेंगे इसके बास संत्गुरू रविदास की 647 वी जयंती के उपलक्ष में एक सार्वजनिक समारों में भाग लेंगे और संत्र रविदास जन्स्थली के आसपास लगभग 32 करोड रुपे की विभिर्न विकास कार्दियों का उद्खाटन करेंगे लगभग 32 करोड रुपे की लागत से संत्र रविदास संग रहले और पार्क के सौंदरी करण की आधारशिला भी रखेंगे वारा नसी में प्रधान मंत्री के इन कारिक्रमों का सीधा प्रसारन आप संसर टीवी पर देख सकते हैं अप्डेट एट 10 में तमाम जो खबरे हैं वो जारी हैं और वारा नसी में आज प्रधान मंत्री का जो भी कारिक्रम होने वाला है उससे जुडा तमाम अप्डेट हम आपके सामने लेकर आएंगे खबरों में फिलाल आगे बढ़ते हैं प्रधान मंतरी राष्ट्रे ताप विद्यूत निगम के लारा सुपरताप विद्यूत परियोजना चरण एक को राष्ट्र को समर्पित करेंगे और राश्ट्रे ताप विद्यूत निगम के लारा सुपर ताप विद्यूत परियोजना चरन दो की आधारशिला रखेंगे चरन एक और चरन दो दोनों से 50 पृतिशत बिजली 36 गड राज्जी को आवंटित की जाएगी ये परियोजना गुजरात, मध्यप्रदेश, महराष्ट, गोवा, दमन और दीव, दादराव नागर हवेली, सहित अन्य तमाम राज्जी और केंद्रशासित प्रदेशों में बिजली के जो विवस्ता है उसमें सुधार करने में काफी महत्वपूर्ण भूमिका निभाएग प्रदानमंत्री साउथ इस्टिन कोल फील्ड लिमिटेड की तीन प्रमुख फर्स्ट माइल कनेक्टिविटी परियोजना का उधगाटन करेंगे जिसके कुल लागत 600 करोड रुपे से जादा की है ये परियोजनाई कोईले की तेज परियावरन अनुकूल और कुशल मशीन प्रदानमंत्री क्षेत्र में नविकर्णिय उर्जा के उत्पादन को प्रोचसाहन देने के लिए एक कदम की रूप में राजनन गाउं में लगबग 900 करोड रुपे की लागत से निर्मित 100 पीवी परियोजनाओं का उधगाटन करेंगे परियोजना सालाना अनुमाने 243.53 मिलियन यूनिट बिजली पैदा करेंगी और 25 साल में लगबग 4.87 मिलियन टन कार्बन डायोकसाइड के उत्सरजन को कम करेंगी प्रधानमंत्री क्षेतर में रेल के बुन्यादी ढाचे को मजबूत करते हुए लगबग 300 करोड रुपे की लागत से बनने वाले बिलासपूर उसलापूर फ्लायोवर का लोकारपन करेंगे इससे यातायात की भारी भीड कम होगी और बिलासपूर से कटनी की उर जाने वाला कोईला ले जाने वाला जो यातायात है वो समाप्त हो जाएगा प्रधानमंत्री भिलाई में 50 मेगवाड का सौर उर्जा संयंत्र भी राष्ट्र को समर्पित करेंगे इससे रिलगाडियों को चलाने में सौर उर्जा के उप्योग में साहिता मिलेगी बात कुछ और खास अपडेट की करते हैं विदेश मंत्रियस जैशंकर ने कहा है कि संयोक्त राष्ट्र सुरक्षा परिशद के 25 सदसे देशों का कम दूरदर्शी नजरिया इस वैश्विक निकाय में बहुत अधिक समय से लंबित सुधार की रह में आगे बढ़ने में एक बाधा है राइसीना डायलोग के एक सत्र में उन्होंने कहा कि संयोक्त राष्ट्र सुरक्षा परिशद में सुधार का सबसे बड़ा विरोधी कोई पश्चिमी देश नहीं है विदेश मंत्री ने कहा कि संयोक्त राष्ट्र प्रणाली में बदलाव की भावनाएं बहुत मजबूत हैं लेकिन इसके लिए सहमती प्राप्त करना चुनौती है विदेश मंत्री ने कहा कि अगर आप सुरक्षा परिशद में शामिल देशों से पूछेंगे कि आपकी शक्तियां कम होंगी तो उनकी प्रतिक्रिया का अंदाजा लगाना कठिन नहीं है डॉक्टर एस जाशंकर ने कहा कि अगर ये देश बुद्धिमान है तो इनका उत्तर कुछ और होगा हाला कि अगर ये देश अदूर दर्शी है तो उत्तर वही होगा जो आज है UNHC में पास था इस अदर से रूस, ब्रिटिन, चीन, फ्रांस और अमेरिका है इनके पास किसी भी देश की तरफ से पेश किये गए ठोस प्रस्ताव पर वीटो करने का अधिकार है राइसेना डायलोग भूर राजनीती और भूर रणनीती पर केंद्रित भारत का प्रमुख संबेलन है ये तीन दिवसिय संबेलन बुधवार को शुरू हुआ, तीन दिवसिय संबेलन का विशे, चतुरंगा, संघर्ष, प्रतियोगिता, सहयोग और स्रिजन है प्रधान मंत्री नरिंद्र मूदी ने एहमदाबाद के नरिंद्र मूदी स्टेडियम में राज्य के विभिन हिस्सों से आए किसानों की मौझूदगी में गुजराच सहकारी दुग्द विपरण महसंग के स्वर्ण जेहनती समारों में शरकत की इस मौके पर प्रधान मंत्री ने कहा कि भारत का दुग्द क्षेत्र 6 प्रतिशत की दर्श से विक्सित हो रहा है ये 10 लाग करोड के वार्षिक टरनोवर के वैश्विक औसत से बहुत जादा है उन्होंने कहा कि भारत के दुग्द क्षेतर की वास्तविक शम्ता के पीछे महिलाओं की शक्ती है किसानों और महिलाओं को स्वावलंबी बनाने में अमूल के योगदान की सराना करते हुए प्रधान मिंतरी ने विक्सित भारत का लक्षे प्राप्त करने के लिए महिलाओं की आर्थिक शक्ति बढ़ाने पर जूर दिया आज भी ये सरकार और सहकार के ताल बेल का बैतरिन मोडल है ऐसे ही प्रयासों की वज़े से हम आज दुनिया के सबसे बड़े दूदुतपादक देश है भारत के डेरी सेक्टर में आठ करोब लोग सीजे जुड़े हुई है अगर मैं पिछले दस साल की बात करो तो भारत में दूदुतपादन में करीब करीब साथ प्रतीशत वृत्ति हुई है पिछले दस वर्सों में प्रती व्यक्ति दूद उपलब्दता भी करीब करीब 40 प्रतीशत बड़ी है दुनिया में डेरी सेक्टर सिरफ दो प्रतीशत की दर से आगे बढ़ रहा है जबकि भारत में डेरी सेक्टर छे प्रतीशत की दर से आगे बढ़ रहा है साथियों भारत के डेरी सेक्टर की एक सबसे बड़ी विशेस्ता है जिसकी उतनी चर्चा नहीं होती आज इस अइतिहासी अवसर पर मैं इस विशेपर भी विश्तार से चर्चा करना चाहता हूँ भारत में दसलाग करोट रुपिये के टर्नोवर वाले डेरी सेक्टर की मुख्य करता धरता बेश की नारी शक्ती है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने गुजराद के नवसारी में विभिन परियोजनाओं के उद्गाटन लोकारपन और शिलानास कारिक्र में हिस्सा लिया उन्होंने नवसारी में काकरापार परमाणू उर्जा परियोजना सहित अन्य विभिन परियोजनाओं का भी रोकारपन किया इस मौके पर प्रधानमंत्री ने कहा कि बढोदरा, नवसारी, भरूच, सूरत और दूसरे क्षित्रों को हजारो करोड रुपे के नए प्रोजेक्ट्स मिले है उन्होंने कहा कि आजकल पूरे देश में एक चर्चा जोरो पर चल रही है वो चर्चा है मोदी की गैरेंटी देश का बच्चा-बच्चा कह रहा है, मोदी ने जो कह दिया, वो करके दिखाते हैं आजकल पूरे देश में एक चर्चा बड़ी जोरों पर चल रही है पार्लामेंट में भी चलती है और गली मोहले में भी चल रही है और वो चर्चा है मोदी की गारड़ी देश का बच्चा-बच्चा कह रहा है मोदी ने जो कह दिया, वो करके दिखाता है देश के बाकी लोगों के लिए तो शायद ये बात नहीं है लेकिन गुजरात के लोग तो बरसों से जानते हैं कि मोदी की गारंटी यानि गारंटी पूरा होने की गारंटी प्रधार मंतरी नरेंदर मोदी ने कहा कि जब मैं गुजरात में था तो 5F की बात करता था इसका मतलब ता Farm, Farm to Fiber, Fiber to Factory, Factory to Fashion, Fashion to Foreign यानि किसान कपास उगाएगा, कपास फैक्टरी में जाएगा फैक्टरी में बने धागे से परिधान बनेंगे और यहीं परिधान विदीशों के लिए निर्याद होंगे आज आत्म निर्भर भारत बनाने के लिए हम ऐसी ही व्यवस्ताओं का निर्मान कर रहें पी-म मित्र पार्क यह पी-म मित्र पार्क भी इसी अभियान का हिस्सा है नवसारी में आज जिस पी-म मित्र पार्क का काम शुरू हो रहा है वो टेक्स्टाइल सेक्टर के लिए देश का ऐसा पहला पार्क है आज एक प्रकार से सूरत सिल्क सिटी का विस्तार नवसारी तक हो रहा है आज इस सेक्टर में दुनिया के सबसे बड़े उत्पादकों और निर्यातकों को भारत तक कर देने लगा है और इसमें गुजरात की टेक्स्टाइल इंडस्टी का बहुत बड़ा योगदान है बीते वर्सों में सूरत के कपड़े की अपनी एक अच्छी पहचान बन गई है यहाँ जब यह पी-एम मित्र पार्क तयार हो जाएगा तो इस पूरे खेत्र की तस्वीर बदल जाएगी इस पार्क के निर्माण में ही तीन हजार करोड रुपय का निवेश होगा यहाँ पर कताई, बुनाई, जीनिंग, गार्मेंट, टेक्निकल टेक्स्टाइल और टेक्स्टाइल मसिल्डी ऐसे हार काम के लिए वेल्डू चेन का इको सिस्टिम बनेगा प्रधानमंत्री नरिंद्र मोदी ने गुजरात की मेसाना में कई विकास पर योजनाओ का शिला नयास और लोकारपन किया इस दोरान गुजरात की मुख्यमंत्री भुपेन पटेल भी मौझूद रहे इस मौके पर प्रधानमंत्री ने कहा कि भारत की विकास यात्रामई का अद्भुत काल खंड है एक ऐसा समय है जब देवकाज हो या देशकाज दोनों तेजगती से हो रहे हैं आज विकास से जुड़े 13,000 करोड रुपे की प्रोजेक्ट्स का शिला नियास और लोकार पड़ हुआ है बीते दो दसकों में हमने गुजरात में विकास के साथ साथ विरासत से जुड़े स्थानों की भव्यता के लिए भी काम किया है दुर्भाग्य से आजान भाग में लंबे समय तक विकास और विरासत उसके बीच टक्राव पैदा किया गया दुश्मनी बजा दी इसके लिए अगर कोई दोशी है तो वही कॉंग्रेस है जिनोंने दसकों तक देश पर साथन किया ये बढ़ी लोग है जिनोंने सोमना जेज़े पावन सल को भी दिवात का कान बढ़ा है कोई भी देश अपनी विरासत को सहट कर ही आगे बढ़ सकता है आज नए भारत में हो रहा हर प्रयास भावी पीडी के लिए विरासत बनाने का काम कर रहा है आज जो नई और आधुली सड़के बन रही है रेलवेड ट्रैक बन रहे है एविडशित भारत के ही रास्ते